अगली क्लास में आप सभी ने सर्कूलर लिंक लिस्ट के बारे में पढ़ लिया था आज आप एक और न्यू लिंक लिस्ट के बारे में जानियेगा जिसे हम कहते हैं डबली लिंक लिस्ट तो आज आप पढ़ेगा डबल लिंक लिस्ट क्या होता है उसका एक रियल लाइफ एक्जाम्पल उसके बाद हम आपके इंटर्ट और डिलीट ऑपरेशन को दिखाएंगे कि कैसे नोड को इंटर्ट कीजएगा तो सबसे पहले डबल लिंक लिस्ट को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक हलका सा फिल दिदर रहा हूँ मालनीचे आपकिसी अपार्टमेंट में जाते हैं अपार्टमेंट या सोसाइटी में जाते हैं मालनीचे वहाप पर बहुत सारे फ्लैट होते हैं उनमें different kinds of person भी रहते हैं आप कभी एक फ्लैट है? टेक है आपके फ्लैट के बगल में जो रहता है आप उसका information जानते हैं कि वह कहां जौब करता है उसके family member कितने हैं और वगएरा वगएरा मेरे जो सब जानते हैं similarly आपका जो पडोसी है न वह भी आपके बारे में जानता है कि आप क्या करते हैं इसका मतलब हुआ आप दोनों के पास एक दूसरे का information होता है आपके चलिए मैं एक example की तूसर्मा जी का फ्लैट वर्मा जी का फ्लैट गोस बाबू का फ्लैट और बैनर जी बाबू का फ्लैट ओके बोस बाबू एन बैनर जी बाबू तो इसके फ्लैट नंबर में होंगे चलिए लिख देखें उसको 304 फ्लैट नंबर इस इस तो फ्लैट नंबर इनका है पानसो बारा माले जी यह 368 में राते हैं और यह 472 में राते हैं माले जी यह मैं हूँ मैं सुसाइटी में गया मेरे पास एक ही परसन का इंफॉर्मेशन है या एक ही फ्लैट नंबर का इंफॉर्मेशन है नेट इस दा इंफॉर्मेशन आप सर्मा जी अब सर्मा जी के पास जो उनके परोसी है या सर्मा जी जिनको अपना परोसी समझते हैं उनका इंफॉर्मेशन उनके पास है तो सर्मा जी के पास वर्मा जी का इंफॉर्मेशन है कि वर्मा जी किस फ्लैट में रहते हैं यह सर्मा जी को पता है तो similarly अगर आपके साथ उनके अच्छे संबंध है तो उनको भी पता होगा कि आप किस फ्लैट में रहते हैं तो वर्मा जी को भी पता है कि सर्मा जी कौन से फ्लैट में रहते हैं सिमिलरली मालेज़े वर्मा जी को उनके जो नेक्स्ट नेवर है या जिससे वो बात करते हैं उनका एड्रेस उनको मालूम है बालेज़े सर्मा जी के पास घोस बाबू का इंफर्मेशन है कि घोस बाबू इस प्लैट में रहते हैं तो ओवेसली घोस बाबू के पास भी वर्मा जी का इंफर्मेशन होगा और पाल लेजे घोस बाबू के पास बैनर जी बाबू का information है and similarly बैनर जी बाबू के पास अब यहाँ एक चेश गौर कीज़े बर्मा जी को यह लीजे बर्मा जी के पास रेखिए कुछ ने कुछ data है मतलब की बर्मा जी क्या करते है उनके कितने लड़के है या उनके family members कितने है कारे कितने हैं उनके पास वगेरा वगेरा यह सब आपके data है और बर्मा जी के पास दो और information है और वह क्या है कि उनके ठीक पहले या उनके never know बर्मा जी को जी के दो address है पहला एड्रेस है किस का? घोस बाबु का कि घोस बाबु जो है, किस फ्लैक में रहते हैं और किसका information है? सर्मा जी का किस सर्मा जी किस फ्लैक में रहते हैं तो इनके पास तिकिए अगर ध्यान दिजेगा तो तीन चीजें आप पाईएगा पहला देटा दूसरा, दो पॉइंटर है इनके पास, दो इन्फोर्मेशन है या दो एड्रेस है इसी को हम डबल लेंक लिस्ट कहते हैं सिमिलर्डी अगर आप घूस बाबू के पास आ जाईए तो देखे घूस बाबू के पास भी बैनर जी बाबू का इन्फोर्मेशन है और वर्मा जी का इन्फोर्मेशन है तो इसे को हम लेंक लिस्ट कहते हैं, देखे तो लेंक लिस्ट का रिप्रेजेंटेशन इस सरह होता है मालने चाहिए आपके वर्मा जी है या इसको हम डेटा कहते हैं इस पार्ट में जो भी रहता है उसे हम डेटा कहते हैं और यह पार्ट इसको एक नाम दे दिया जाएं प्रीवियस बने बर्मा जी के पहले कौन आता है और यह पार्ट जो है अपका next है तो बर्मा जी के प्रीवियस में किसका address इस्टोड है सर्मा जी का that is 304 इसमें इस्टोड है और इसमें नेकिन next बर्मा जी के पास next किसका information है घोस बाबु का that is 368 तो double link list में एक data होता है और दो pointer variable होते हैं जिन में से जो previous pointer variable है वा ठीक इसके पीछे कौन सा node है उसका information रखता है और next जो है pointer variable वा उसके बाद कौन सा node है इसका information रखता है इसी को हम double link list कहते हैं और यह काफी practical भी है अगर कोई आपके बारे में जानता है तो आप obviously उसके बारे में भी जानते हैं जरूरी है न जानना ठीक है तो इस तरह से आप representation कर सकते हैं यह तुमा दिश आपके real life का example हुआ मैं आपको नीचे में लिकरा दे रहा हूँ okay okay suppose it this one okay say this एक चीज़ आप यहां गौर कीजिए सर्मा जी जो कि हमारे पहले नोड है या जो हमारा पहला फ्लैट है उनके पास सिर्फ एक ही location का या एक ही flat number का address उनको पता है इनके previous node का address उनको नहीं पता है यूप हम यही से तो start कर रहे हैं उसके बाद यहां देखिए आप इनके पास भी देखिए इनके जो previous है इनका information है लेकिन next house में कौन रहता है इसका information इनके पास नहीं है तो मलेजी पहला node है इसको cross cross कि सर्मा जी के पहले कौन node है उनको नहीं पता है next इसके next मान लिजे और यह तो cross ही रहेगा और यह तीनी घर है फिलाल इस घर को डिलीट कर देते हैं suppose कि यह त्री नोट गाई सिस्टम बनाते हैं यह आपका सर्मा जी वर्मा जी और घोस बाव सर्मा जी के पास वर्मा जी का address है तो that is यहां क्या होगा पाम सो बाराव similarly वर्मा जी के पास इनका information है that is 304 यह देखें वर्मा जी के पास घोस बावू का information है गोस बावू जी फ्लैक में राते है that is 368 obviously घोस बावू के पास भी वर्मा जी का address होगा that is 512 and the last one cross इसे को हम कहते है डबली लेंकेट लिस्ट इसमें क्या होता है दीखें इसको ध्यान देजिए इस नोड के पास इसके previous पार्ट में इसके ठीक पहले जो नोड होता है उसका information होता है और इसके next पार्ट में जो next नोड होता है उसका information होता है तो यह काफी मज़दार है और यह like में भी ऐसा ही होता है तो चलिए अब आपको double link list समझ में आ गया अब देखिए कि double link list में या अपने मालजे कोई नया परोसी आ गया है तो आप उसे कैसे add किजिएगा उसके भी तो नकड़े होता है ना कि हमें यह flat चाहिए हम इस flat के बाद लेंगे हम इस starting flat लेंगे हम उपर के top तो को लिए रने चाहता है फिर भी मजबूरी में last लेंगे तो depending on that particular person coming उसकी choice के अंसार हमें उसको एक particular flat को allocate करना होगा या particular flat में उसको ढुकाना होगा और उसका यह भी choice हो सकता है कि हम इस particular person से ही related होगे मेरा information दूसरे के साथ ना share किया जाए तो कैसे आप insert कीचेगा इसके लिए आप चार insert operations करेंगे यहाँ पर जिन में से पहला है आप लिख लीचेए inserting a new node at the beginning of a given W-linked list मैं आपको एक पर और रिपेट करता रहा हूँ insert a new node at the beginning of the given W-linked list चले करते हैं कि मैं आपको लुटन करते हैं और मेंन आपको पूरसे वाघए